Welcome to all, स्वागत आप सभी का R S sir YouTube channel पे। और हम आ चुके हैं एक जबरदस्त बेहतरीन अपडेट के साथ में। जी हाँ, पिछले दो तीन दिन से कुछ चीजें वायरल हो रही थी, लेकिन अभी उन पे मोहर लग चुकी है। जी हाँ, Airforce 2024 बिग अपडेट, और वो भी बहुत सारे बदलावों के साथ में। क्या-क्या उनमें चेंज है, ऑफिशियल जो notification आपका, उसके बारे में अपने यहाँ पे बात करेंगे। जैसे ही आप यहाँ पे सरकारी रिजल्ट पे जाके सर्च करेंगे, यहाँ पे आपको मिलेगा airforce agniveer intake zero one two zero two four online form. जब आप इस पे क्लिक करेंगे तो ये आपका इंटरफेस खुल के सामने आएगा और यहाँ पर आप देखिए नेम ऑफ पोस्ट आपको मिलेगा, जो पोस्ट डेट है वो आपको मिलेगा, और इसके बाद में बाकी जो इंफॉर्मेशन है वो मैं अभी आपको वन बाय वन स्पेशली एक एक चीज को क्लियर करते हुए आगे चलेंगे। जो चेंजेज हुए हैं उन पे भी बात करेंगे। तो ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है और बहुत बहुत बड़ी गुड न्यूज आपके लिए बैक टू बैक आने वाली है, ध्यान दीजिएगा। सबसे पहले airforce new vacancy X and Y intake zero one two zero two four दो हजार चौबीस फर्स्ट इंटेक के लिए आपका notification out हो चुका है। किस लेवल पे वैकेंसीज बैक टू बैक आ रही है, वैकेंसीज बढ़ रही है आपकी। और देखिए 2024 फर्स्ट का जो इंटेक है वो अभी आ चुका है, यानी 2023 में आपका वैकेंसी कंप्लीट होने वाला है। एप्लीकेशन फॉर्म है 27 जुलाई से स्टार्ट होंगे, 17 अगस्त तक आप फॉर्म फिल कर सकते हैं। अगर मैं बात करूं आपके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की, तो वो देखिए, अगर आप एक्स ग्रुप से हैं, साइंस सब्जेक्ट से हैं, तो टेन प्लस टू में आप मैथ्स, फिजिक्स, इंग्लिश के साथ मिनिमम 50% आपका चाहिए, ऑल ओवर 50%। और एक इंपॉर्टेंट चीज, इंग्लिश में 50%, ऑल ओवर 50% और इंग्लिश में 50%। और जो अदर देन साइंस यानी जिसे अपन वाई ग्रुप भी बोलते हैं, उसमें टेन प्लस टू में ऑल ओवर 50% और इंग्लिश में आपका 50% चाहिए। इसमें केवल साइंस वाला बच्चा ही जा सकता है और इसमें साइंस, कॉमर्स, आर्ट्स, बायोलॉजी सभी बच्चे दे सकते हैं अदर देन साइंस यानी वाई ग्रुप का जो फॉर्म है वो। अब एक बार एज क्राइटेरिया पे गौर डालिए। मैंने एक पीछे वीडियो डाला था अपकमिंग वैकेंसी को एज क्राइटेरिया को लेकर, तो यहां पर देखो, यहां पे आ रहा है 27 से और मैंने डाला था 30 से, 3 दिन का डिफरेंस आया केवल। और मैंने उस समय भी कहा था कि 2 4 5 दिन ऊपर नीचे आगे पीछे हो सकते हैं। 27 से 2003 से 27/12/2006 के बीच में आपका डीओबी होना चाहिए। एक बार मैं आपसे कमेंट चाहूंगा, जो भी बच्चा इस वीडियो को देख रहा है, बस आपको 10 सेकंड लगेंगे, अपना डीओबी कमेंट में जरूर लिखें। जरूर से ये काम करना ताकि पता चले कि आपके पास आगे कितने चांस है। मैं उन कमेंट्स को रिव्यू करूं तो पता चले किस लेवल पे आपको जरूरत है आगे की तैयारी की। तो अपना डीओबी जरूर कमेंट करें।
मिनिमम आपके साढ़े सत्रह, मैक्सिमम आपका इक्कीस। जो बच्चों के लिए एक वायरल इंफॉर्मेशन थी कि एज क्राइटेरिया तेईस होगा, इस वैकेंसी में अभी तक ऐसा नहीं है। ये जो बड़े बदलाव होने की बात हो रही थी, इसमें पहला चेंज मैं आपको बता दूं, जो आप समझ रहे थे वो अभी नहीं है। इक्कीस साल ही आपका एज क्राइटेरिया यहां पर आपको दिया गया है। दूसरा जो एग्जाम डेट है और सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, एग्जाम डेट है आपका तेरह अक्टूबर को। तेरह अक्टूबर को आपका एग्जाम होने वाला है, तो ये दिमाग में छाप लो कितना समय आपके पास है। और मैं फिर कह रहा हूं, बेसिक से, जीरो लेवल से, बिल्कुल बेसिक से आपका अभी बैच आपका अनाउंस हो चुका है और बैच की क्लास भी स्टार्ट हो चुकी है पिछले पांच छह दिन में। तो जुड़ो और तैयारी करो। तेरह अक्टूबर दीवार पे लिख दो आज से। और फिर कह रहा हूं, बड़ा अपडेट आपके लिए आने वाले हैं। पच्चीस परसेंट परमानेंट थे, उसको लेकर पचास परसेंट मैं उस पर भी वीडियो लेके आऊंगा, वो वीडियो भी आप पूरा देखिएगा, सबूतों के साथ आऊंगा, लेकिन उस वीडियो को आपको पूरा देखना है और उसको आपको क्लियर करना है। और यहां पर आपका जो बैच है वो देख लीजिए, नायक बैच जो आपका स्टार्ट हो चुका है, और नायक बैच आपका live batch, Nayak live batch, जिसमें पोल रैंकिंग लीडर बोर्ड के साथ में topic wise practice, mix practice और एक कंपटीशन होगा जबरदस्त वाला। और ये आपका बैच अनाउंस हो चुका है, स्टार्ट हो चुका है। आज ही जुड़िए और अपना डाउट क्लियर करिए, मेहनत करिए। ये आपका नोट्स बैच है छह सौ निन्यानवे का नायक बैच। कोई भी डाउट हो, और यहाँ पे एक सबसे बड़ा एडवांटेज जो आप पूछते हो ना कि बेस्ट बुक कौन सी है, वो बेस्ट बुक आपको हर चैप्टर की यहाँ पर मिलेगी। जैसे ही चैप्टर कंप्लीट होगा, टीचर आपको अलग से पच्चीस से तीस पैंतीस क्वेश्चन आपको देगा विथ सॉल्यूशन। वीडियो लेक्चर नहीं है ये, ये विथ सॉल्यूशन आपका एक कंप्लीट फॉर्मेट रेडी होगा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का, प्रत्येक चैप्टर का, हर सब्जेक्ट में। ये आपका एसपीपी होगा, सेगमेंट प्रैक्टिस पेपर, और ये आपके कॉन्सेप्ट नोट्स, वाईटी के टाइम का मैनेजमेंट कैसे होता है, ये जब आप इस बैच में जुड़ोगे तो पता चलेगा। एक बच्चा घंटों बैठ के नोट्स लिखता है और एक बच्चा उनको बैठ के एक से दो घंटे में याद कर लेता है। ये है आपका कॉन्सेप्ट नोट्स का प्रॉपर टाइम आपका management. Topic wise mock test आपको मिलेंगे, मिक्स मॉक टेस्ट आपको मिलेंगे, एग्जाम बेस्ड आपके जो मॉक टेस्ट है वो आपको मिलेंगे, और ये आपको मिलेगा नोट्स बैच में, जो Airforce का नोट्स बैच है वहां पे। मैं फिर कह रहा हूं, अगर आप यहां तक इस वीडियो में आ चुके हैं तो एक चीज जरूर बोलना चाहूंगा, कमेंट में लिखें आप कौन से ग्रुप के लिए तैयारी कर रहे हैं, एक्स ग्रुप के लिए, वाई ग्रुप के लिए, और जरूर से फॉर्म फिल करना, क्योंकि अब यह होने वाला है कि जिसने फॉर्म भर दिया है उसका सिलेक्शन पक्का है। और रही बात परमानेंट वाली, उस पर भी मैं वीडियो लेके आऊंगा विथ प्रूफ, कंप्लीट डिटेल के साथ में। कोई भी डाउट अगर आपका है तो दिए गए हेल्पलाइन नंबर पे आप कॉल कर सकते हैं और अपना डाउट क्लियर कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं कि ये इंफॉर्मेशन जो ऑफिशियल अपडेट आपको मिल गया है उसका मैं लेके आया हूं, और इसके लिए आप बहुत उत्साहित होंगे। Thank you so much, love you all, bye bye, जय हिंद।